हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी YouTube channel A B C classes by Rajan Verma. दोस्तों, आज की इस वीडियो में यूपीपीसीएल मतलब बिजली विभाग इस समय लगातार भर्तियां निकाल रही है, जहां पर टेक्नीशियन की आपकी ऑनलाइन फॉर्म आपके आए हुए हैं, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। टोटल डिटेल मतलब पूरी डिटेल यहां पे इस वीडियो में दी जाएगी और साथ ही साथ बताया जाएगा आपको प्रीवियस ईयर कट ऑफ जो था 2018, 2016, 15 और 2014, मतलब चार साल का previous cut off, previous year cut off बताऊंगा और साथ ही साथ आपको पूरी जानकारी देने जा रहा हूं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो अगर अच्छा लगे तो आपको पता है क्या करना है। चलिए ऑनलाइन फॉर्म आपके कब से स्टार्ट हो रहे हैं उसके पहले बात कर लेते हैं कि टोटल वैकेंसी कितनी है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो टोटल वैकेंसी है, वैकेंसी डिटेल की अगर हम बात करें तो टोटल है आठ सौ इक्यानवे, टोटल आठ सौ इक्यानवे है। अच्छी पोस्ट आई हुई है, अच्छी वैकेंसी आई हुई है। अनरिजर्व की तीन सौ सत्तावन, ई डब्ल्यू एस की 89, ओबीसी का 241, एससी का 187 एंड एसटी का 17। ठीक है, एससी का 187 बोल रहा हूं, बाकी 17, 241, क्योंकि ये सतासी अट्ठासी में थोड़ा सा आप लोगों को भी कंफ्यूजन होगा अगर मैं बोलूंगा तो। ठीक है, बाकी दिख तो रही है। तो ये टोटल आपकी आठ सौ इक्यानवे वैकेंसी आई हुई है। चलिए अब आप ऑनलाइन फॉर्म कब से शुरू हो रहा है, तो 27 सितंबर से ऑनलाइन शुरू हो जाएगा। एंड लास्ट डेट की बात करें तो 19 अक्टूबर, 19 अक्टूबर आपका लास्ट डेट है और लास्ट डेट है 19 अक्टूबर और फीस सबमिट करने का लास्ट डेट भी 19 अक्टूबर ही है। अगर हम फीस की बात कर लें तो आप सभी को पता ही होगा, बिजली विभाग UPPCL Uttar Pradesh power corporation limited में जो फीस होती है बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है ना। अन जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की ग्यारह सौ अस्सी रुपये है, एससी एसटी का आठ सौ छब्बीस रुपये है, ठीक है ना। एग्जाम की हम बात कर लें कि एक टेंटेटिव एग्जाम डेट क्या है, तो नवंबर मंथ में लास्ट वीक, नवंबर लास्ट वीक में आपका एग्जाम टेंटेटिव संभावित तिथि है, ठीक है। एज की अगर हम बात करें तो 18 से लेकर 40 वर्ष के सभी कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। और यहाँ पे भी अगर रिलैक्सेशन की बात कर लें तो ओबीसी, ओबीसी, एससी, एसटी इनको 5 साल का रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है ना, जरूरत नहीं पड़ेगी। आगे हम वैकेंसी डिटेल हो गया है। एससी, एसटी, ओबीसी जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे बहुत ज़्यादा गलती करते हैं यहाँ पे, वो आपका राज्य सरकार का होना चाहिए, यूपी गवर्नमेंट का होना चाहिए। दो तरह के होते हैं, एक होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एक होता है आपका स्टेट गवर्नमेंट का, ठीक है। तो स्टेट गवर्नमेंट का आपका होना चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नहीं होना चाहिए, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो class tenth with science and maths and ITI. इसको थोड़ा सा डिटेल में अगर हम देखें तो जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है, अनिवार्य शैक्षिक अर्हता, आवेदन के समय अभ्यर्थी के पास निम्न शैक्षिक अर्हता का होना अनिवार्य है। माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की हाई स्कूल या समकक्ष परीक्षा, तो हाई स्कूल मतलब क्लास टेंथ, हाई स्कूल या समकक्ष परीक्षा समकक्ष परीक्षा विज्ञान एवं गणित विषयों में उत्तीर्ण होने के साथ, तो विज्ञान मतलब साइंस एंड मैथ्स के साथ नियमित रूप, नियमित छात्र के रूप में निम्नांकित ट्रेडों में से किसी एक ट्रेड में द्विवर्षीय आपका अखिल भारतीय अथवा राज्य व्यावसायिक प्रमाण पत्र, जिसको एनसीवीटी बोलते हैं और एससीवीटी का होना आवश्यक है। तो आईटीआई कहने का मतलब है दो वर्ष का जो आपका आईटीआई होता है, ठीक है ना, तो आपका हाई स्कूल के बाद जो, और हाँ यहाँ पे बच्चों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि क्या डिप्लोमा वाले भर सकते हैं, देखिए अभी बता दूंगा। तो आपका जो आईटीआई होना चाहिए वो इलेक्ट्रीशियन से होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल से होना चाहिए और इलेक्ट्रिकल कौशल विकास के अंतर्गत विद्युत विद्युत वितरण, ठीक है ना। तो इस ट्रेड से अगर आपके पास आईटीआई है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बात करें डिप्लोमा के लिए, देखिए यहाँ पे ऐसा बिल्कुल नहीं लिखा है कि आईटीआई के समकक्ष या फिर डिप्लोमा, तो यहाँ पे केवल और केवल आईटीआई वाले ही एलिजिबल होंगे। तो आईटीआई के लिए बहुत ही अच्छा मौका है। और उसके नीचे लिखा हुआ है अभ्यर्थियों के सहायतार्थ स्पष्टीकरण नोट, दूरस्थ शिक्षा माध्यम से अथवा अनुभव के आधार पर प्राप्त अथवा वांछित ट्रेड के अतिरिक्त समकक्ष तकनीकी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे। इसका मतलब है डिस्टेंस लर्निंग से अगर आपने किया हुआ है या फिर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है या फिर ये जो ट्रेड है इलेक्ट्रीशियन और इलेक्ट्रिकल, इनके अलावा कोई और है तो वो मान्य नहीं होगा। बिल्कुल क्लियर हो गया होगा बात। आगे बात करते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में। दोस्तों एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करते हैं। देखिए इसको अच्छे से समझिएगा। एग्जाम पैटर्न आपका दो भागों में है, भाग वन और भाग दो, ठीक है। तो पार्ट वन जो होगा वहां पे नीलेट नीलेट का जो आपका ट्रिपल सी का एग्जाम होता है, ट्रिपल सी एग्जाम, तो ट्रिपल सी एग्जाम लेवल मतलब ट्रिपल सी का पेपर होगा जहां पे 50 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। कुछ बच्चों का क्वेश्चन होगा कि सर ट्रिपल सी सर्टिफिकेट जरूरी है क्या, ट्रिपल सी सर्टिफिकेट जरूरी है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं जरूरी है, क्योंकि यूपीपीसीएल आपसे नीलेट ट्रिपल सी का एग्जाम खुद ही करा रहा है, आपको वहां पे पास होना जरूरी है। ट्रिपल सी सर्टिफिकेट है या नहीं है उससे मतलब नहीं है। तो 50 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। इधर थोड़ा सा बात करते हैं रफ करके। देखिए आपके पास भाग वन में, पार्ट वन में आपके पास क्या होगा, 50 क्वेश्चन होगा ट्रिपल सी लेवल का, जहां पे आपका वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग भी है, वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग भी रहेगा। यहां पर आपको 50 नंबर में से 20 नंबर लाना जरूरी है, 20 नंबर लाना जरूरी है। ये जुड़ेगा नहीं, लेकिन इसको आपको केवल क्वालिफाई करना है। क्या करना है? केवल क्वालिफाई करना है। मेरिट में ये नंबर नहीं जुड़ेंगे, इसको क्वालिफाई करेंगे तभी आपका पार्ट टू चेक किया जाएगा, अन्यथा पार्ट टू चेक भी नहीं किया जाएगा।
पार्ट टू की अगर हम बात करें तो सामान्य अध्ययन एवं तार्किक, मतलब जीएस और रीजनिंग के 20 क्वेश्चन होंगे और 20 अंक का होगा। सामान्य हिंदी टेंथ लेवल का 15 क्वेश्चन होगा, सामान्य अंग्रेजी टेंथ लेवल का 15 क्वेश्चन होगा। चौथा जो है तकनीकी विषय ज्ञान, तकनीकी विषय ज्ञान मतलब इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रीशियन, ठीक है, इलेक्ट्रीशियन, ये दो जो ये जो दो ट्रेड हैं केवल यही फॉर्म भर सकते हैं और डेढ़ सौ क्वेश्चन आपके आपके सिलेबस से आएगा, आपके आईटीआई के सिलेबस से पूछा जाएगा डेढ़ सौ क्वेश्चन। इस तरीके से आपके टोटल कितने हो गए, दो सौ क्वेश्चन हो गए, बीस तीस बीस पचास और डेढ़ सौ, दो सौ क्वेश्चन हो गए आपके। यहां पर पार्ट टू जो आपका होगा, यहां पर भी निगेटिव मार्किंग होगा, निगेटिव मार्किंग यहां पर भी होगा, ठीक है। अब इसके साथ साथ एक नोट और है, जरा ध्यान दीजिएगा, जो आपका पार्ट टू है, जो आपका पार्ट टू है ना, पार्ट टू में 33.5% नंबर, मिनिमम नंबर, मिनिमम इतना नंबर लाना जरूरी है। मतलब 33.5, 200 का 33.5% कितना हो गया, 67 अंक। तो 67 अंक लाना जरूरी है। अगर इससे कम अंक आएंगे तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, फेल कर दिया जाएगा। इतना अंक कम से कम लाना जरूरी है, ठीक है। तो सबसे पहला टारगेट होगा कि भाई 200 में इतने नंबर लाएं। फिर आपका टारगेट होना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा नंबर लाएं ताकि मेरिट में आप आ सकें। तो जो आपका फाइनल मेरिट बनेगा केवल भाग दो के आधार पर बनेगा। जब आप ये फॉर्म भरेंगे तो आपका परीक्षा केंद्र क्या हो सकता है, आपके पांच परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे। पहला हो गया लखनऊ, दूसरा हो गया वाराणसी, बनारस जिसको कहते हैं, तीसरा हो गया मेरठ और आगरा और कानपुर। अगर बच्चों की संख्या बहुत ज़्यादा हो गई, फॉर्म भरने में बच्चों की संख्या बहुत ज़्यादा हो गई, जो कि नहीं होगी, तो एक सेंटर दो सेंटर बढ़ा दिया जाएगा, लेकिन अभी पांच सेंटर आपके हैं जहां पे आपका एग्जाम होगा। यहां तक बात आई थिंक बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गई होगी कि आपका एग्जाम पैटर्न कैसे है, आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में क्या चाहिए, टेंथ चाहिए, साइंस से, साइंस एंड मैथ से आपका टेंथ पास होना चाहिए और प्लस आपके पास दो साल का आईटीआई होना चाहिए। ये बस इतनी सी बात समझ लीजिए, टेंथ साइंस और मैथ से और दो साल का आईटीआई, और आईटीआई आपका इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रीशियन से होना चाहिए और कोई ट्रेड नहीं चाहिए। अब हम बात करेंगे प्रीवियस ईयर कट ऑफ की, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर कट ऑफ ये बहुत ज़्यादा जरूरी है, जिससे आपको थोड़ा आइडिया लगेगा कि भाई अभी तक क्या कट ऑफ जा रहे थे। अगर हम 2018 की बात करें अनरिजर्व कैटेगरी में 200 नंबर में से, तो आपका जो कट ऑफ गया था एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस दशमलव 085, तो मैं 128 लिख रहा हूं, ओके, ठीक है। ओबीसी का जो कट ऑफ गया था 105 गया था, 105.051, लेकिन मैं 105 लिख रहा हूं। इसी तरीके से मैं दशमलव के बाद वाला नहीं लिख रहा हूं। एससी का जो कट ऑफ गया था 67 गया था, एसटी का 72 गया था, एक्स सर्विसमैन का 105 गया था, ठीक है। ये आपका कब का है, 2018, 16, 15, 14। तो दोस्तों ये आपका 2018 का कट ऑफ है, 2018 का है। अब हम बात करेंगे 2016 के कट ऑफ का, किसका, 16 के कट ऑफ का बात करेंगे, 2016 के कट ऑफ का बात करेंगे तो इसमें आपका गया था 131, 132, ठीक है। उसके बाद आपका गया है 120, 102, 84 और 107, ठीक है। ये आपका 2016 का है। अगर मैं 15 की बात कर लूं तो 15 में कितना कट ऑफ गया था, तो 116 नंबर और 108 नंबर और एक, अ, पंचानवे नंबर और कितना 64 और 88, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे 14 की बात कर लूँ, 2014 में कितना कट ऑफ किया था, तो 135, उसके बाद 124, उसके बाद 112, उसके बाद 81 और एक्स सर्विसमैन का 90 कट ऑफ गया था। यहाँ पर फीमेल की कोई अलग से कट ऑफ नहीं बनी है, ठीक है। तो फीमेल कैटेगरी भी जो अनरिजर्व ओबीसी एससी एसटी है वो उनके लिए, ठीक है ना। तो ये रही आपकी टोटल यहाँ पे जो आपका कट ऑफ है 4 साल का, मैंने वो भी बताया एंड बाकायदा पूरा आपको डिटेल बताया फॉर्म के बारे में। वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे भी ऐसे ही सरकारी भर्ती से रिलेटेड जरूरी अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। Thank you so much, bye bye, take care. आप सभी का समय शुभ हो।